नमस्ते, मैं doctor Zuber Khan, assistant professor geography, government college Bundi, आपका स्वागत करता हूं बीए पार्ट प्रथम वर्ष भूगोल की कक्षा में। इस कक्षा में हम भूगोल के द्वितीय प्रश्न पत्र पर्यावरण भूगोल का अध्ययन करते हैं। पिछले अध्यायों में हमने पर्यावरण प्रदूषण के बारे में पढ़ा और पर्यावरण के अंदर होने वाले विभिन्न प्रकार के प्रदूषणों का अध्ययन किया। आज का हमारा अध्याय है भूमि प्रदूषण। भूमि प्रदूषण कहें या मृदा प्रदूषण कहें, एक ही बात है। भूमि प्रदूषण के बारे में पढ़ने से पहले हम ये जानें और पिछले अध्याय में हम पढ़ भी चुके हैं कि भूमि या मृदा कहते किसे हैं। खास तौर से मृदा भूपृष्ठ की वह ऊपरी असंगठित परत होती है जो कि विभिन्न प्रकार के खनिजों के मिश्रण और वनस्पति के योग से बनती है, उसे हम मृदा या भूमि की संज्ञा देते हैं। अब हम जब पर्यावरण प्रदूषण पढ़ रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि पर्यावरण में कितने प्रकार का प्रदूषण होता है, तो उनमें से एक प्रदूषण है भूमि प्रदूषण। चलिए इसका अध्ययन करते हैं विस्तृत रूप से। भूतल पर 29.2% भाग पर भूमि का विस्तार पाया जाता है, अर्थात जल की तुलना में भूमि अथवा स्थल का विस्तार बहुत ही कम मात्रा में मिलता है। हमें देखते हैं पृथ्वी के ऊपर अधिकांश क्षेत्र के अंदर लगभग 70.8% भाग पर जलीय क्षेत्र का विस्तार मिलता है, केवल 29.2% भाग पर ही स्थलीय भागों का विस्तार पाया जाता है। भूमि का निर्माण विभिन्न प्रकार की चट्टानों से हुआ है। यहाँ पर हम बात करते हैं विभिन्न प्रकार की चट्टानों के जो अलग-अलग प्रकार के टुकड़े होते हैं, मिट्टियाँ होती हैं, अर्थात खनिज तत्व होते हैं, उनके मिश्रण से भूमि का निर्माण होता है, अर्थात मृदा का निर्माण होता है। स्थैतिक व गतिशील शक्तियों द्वारा शैलों के क्षरण से मृदा का जन्म होता है। यहाँ पे स्थैतिक व गतिशील शक्तियाँ, जिसके बारे में आप भौतिक भूगोल के अंदर पढ़ चुके हैं, पृथ्वी की स्थैतिक और गतिशील शक्तियाँ कौन-कौन सी होती हैं, उनके द्वारा शैलों के अपरदन, अपक्षय और उनकी उसके पश्चात निक्षेपण से मृदा का निर्माण होता है। चट्टानों के खनिज मृदा के पोषण तत्व निर्मित करते हैं तथा जीवाश्म उसकी उत्पादकता को निर्मित, निर्मित करते हैं। जब भी हम बात करते हैं मृदा की तो उसके अंदर विभिन्न प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। ये खनिज तत्व उस मृदा की पोषण तत्व होते हैं, अर्थात उसका पोषण करते हैं, जबकि जीवाश्म उसकी उत्पादकता को प्रभावित करते हैं। जीवाश्म से यहाँ पर तात्पर्य है जैविक पदार्थों के मिश्रण से, चाहे वो वनस्पति के योग से हो या अन्य जीवों के सड़े गले जो उनके अवशेष होते हैं, उनके जीवाश्म वियोजन और विघटन से जो पोषक तत्व मिलते हैं उन्हें हम जीवाश्म के अंतर्गत रखते हैं।
मृदा या भूमि पर्यावरण का एक महत्वपूर्ण घटक होता है। समस्त जीव जंतु प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से मृदा पर निर्भर करते हैं। जब भी हम विस्तृत रूप से देखते हैं कि, कि एक जीवमंडल के अंदर जीवों का मृदा से किस प्रकार से संबंध है, तो किसी न किसी रूप में समस्त जीव जंतु मृदा से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए रहते हैं। जैसे यदि हम वनस्पति की बात करें, वनस्पति सीधे तौर पर मृदा या मिट्टी से जुड़ी हुई होती है, पर अन्य जीव जंतु अप्रत्यक्ष रूप से उससे जुड़े हुए होते हैं। जैसे हम स्वयं मानव की बात करते हैं तो हम अपने भोज्य पदार्थों के लिए व अन्य आवश्यकताओं के लिए पेड़ पौधों से जुड़ते हैं, या हम फसलों का उत्पादन करते हैं तो हम उनसे जुड़ते हैं, पर इन सभी का जो उत्पादन होता है उसका आधार मृदा या मिट्टी ही होती है। वाइट तथा रेनर का यह कथन सत्य है कि पृथ्वी तल पर यदि मृदा नहीं होती तो यहाँ जीवन कदापि संभव नहीं होता। वाइट व रेनर दो विद्वान हैं, इन्होंने ये बात कही, अपनी पुस्तक में लिखा, पृथ्वी तल पर यदि मृदा नहीं होती तो यहाँ जीवन कदापि संभव नहीं हो पाता। और वास्तविकता में यदि हम इसका गहराई में जाकर अध्ययन करें तो हम ये देखें, आज जितनी भी सभ्यताएँ विश्व में बनी हैं और उजड़ी हैं वो मृदा से जुड़ी हुई हैं। जब किसी क्षेत्र की मृदा उपजाऊ होती है, शुद्ध होती है, तो वहाँ पर बड़ी सभ्यताओं का निर्माण होता है, बड़ी-बड़ी सभ्यताएँ वहाँ पर पनपती हैं और अपना विकास करती हैं। पर जब कभी भी वो मृदा अपनी उत्पादकता और उर्वरा शक्ति को खो देती है, वो सभ्यताएँ वहाँ से नष्ट हो जाती हैं। इतिहास इस बात का गवाह है और हम इतिहास में इस चीज़ को देख सकते हैं। इसी संदर्भ में वाइट और रेनर ने ये बात कही। उपजाऊ मृदाओं ने सदैव ही मानव को आकर्षित किया है। आज भी आप विश्व के मानचित्र को रखकर जहां भी देखेंगे तो जितने भी बड़े-बड़े नगर हैं, जितनी भी बड़ी-बड़ी जनसंख्या का जमावड़ा है, जितनी भी बड़ी-बड़ी सभ्यताएं विकसित हुई हैं, वो केवल उपजाऊ मृदा के क्षेत्र में हुई है। आज हम भारत की बात करते हैं तो भारत में आप देखिए यूपी है, बिहार है, पंजाब है, हरियाणा है, यहाँ के जो उपजाऊ क्षेत्र हैं वहाँ पर आज भारत की सर्वाधिक जनसंख्या का जमाव देखा जाता है, यहाँ विकास भी देखा जाता है। चाइना के अंदर यदि हम जाके देखें तो वहाँ पे सिकियांग व यांगटी सिकियांग नदियों का क्षेत्र जो कि उपजाऊ क्षेत्र है, वहाँ पर चाइना का अधिकांश जनसंख्या का बसावट देखी जाती है। कृषि उत्पादन प्रत्यक्ष रूप से मृदा पर निर्भर करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, कृषि का उत्पादन तो प्रत्यक्ष रूप से मृदा पर निर्भर करता है। यदि मृदा अच्छी है, मृदा उर्वर है, मृदा पोषक है, तो वहाँ पर कृषि का विकास अच्छा होगा, उत्पादन अधिक होगा, कृषि अच्छी फलेगी फूलेगी।
पशुपालन तथा वनोद्योग भी परोक्ष रूप से मृदा पर आधारित होते हैं। अब चाहे पशुपालन का उद्योग हो या वनों से संबंधित उद्योग हो, वो भी मृदा पर आधारित होते हैं, क्योंकि पशुपालन करने के लिए पशुओं को चारे की आवश्यकता होती है और चारा मृदा में उगता है। वन से संबंधित जो उद्योग होते हैं तो वनों को उगाने के लिए पेड़ पौधों की, वृक्षों की आवश्यकता होती है और वो भी प्रत्यक्ष रूप से मृदा पर निर्भर करते हैं और मृदा द्वारा ही पोषित होते हैं। मृदा में ही उनका उत्पादन संभव हो पाता है। तो ये परोक्ष रूप से ये चीज़ें निर्भर करती हैं। पशुपालन उद्योग परोक्ष रूप से, वनोद्योग परोक्ष रूप से। पशुपालन उद्योग घास से संबंधित होता है जो कि मृदा में उगती है, वनोद्योग वन से संबंधित होता है जो कि मिट्टी में या भूमि पर उगते हैं। विश्व की लगभग 80 प्रतिशत जनसंख्या मृदा द्वारा उत्पादन के व्यवसायों में संलग्न है। अब यह बिंदु बड़ा महत्वपूर्ण है कि विश्व की लगभग 80 प्रतिशत जनसंख्या मृदा द्वारा उत्पादन के व्यवसायों में संलग्न है। अब चाहे वो कृषि हो, अब चाहे वनोत्पादन हो, अब चाहे वो पशुपालन हो या अन्य किसी भी प्रकार के उद्योग हो, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से विश्व की लगभग 80 प्रतिशत जनसंख्या मृदा पर आधारित है, अर्थात मृदा के आधार पर वह अपनी आजीविका कमा रही है। स्थलीय पौधे मृदा में अपनी जड़ें जमाकर स्थिर रहते हैं तथा जल व अन्य पोषक तत्व ग्रहण करते हैं। अब बात क्या आती है कि जो स्थलीय पौधे होते हैं, हम देखते हैं स्थल में उगने वाले पौधे अपनी जड़ों के सहारे मृदा में वहां पर जड़ रहते हैं और अपनी जड़ों से वो भूमि में विद्यमान जल व अन्य पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं, जो कि आगे चलकर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में काम में आता है। आप प्रकाश संश्लेषण के बारे में विस्तृत रूप से जानते हैं। ये वो क्रिया है जिसमें पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में विभिन्न पोषक तत्वों का उपयोग करते हुए अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और एक पारिस्थितिकी तंत्र को चलाने का आधार प्रदान करते हैं, क्योंकि किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर पौधे उत्पादक होते हैं। वनस्पति पर विभिन्न प्राणी निर्भर करते हैं। अब ये चीज़ आप बहुत अच्छे से जान चुके हैं। पिछले अध्यायों में आपने पारिस्थितिकी तंत्र पढ़ा और पारिस्थितिकी तंत्र में आपने ये जाना किसी भी क्षेत्र के पारिस्थितिकी तंत्र को चलाने के लिए वनस्पति अर्थात उत्पादकों की आवश्यकता होती है और जहां उत्पादक नहीं होंगे वहां उपभोक्ता भी नहीं होंगे, अर्थात पारिस्थितिकी तंत्र को विकसित करने के लिए वनस्पति की आवश्यकता होती है और वनस्पति निर्भर करती है क्षेत्र विशेष की मृदा या मिट्टी पर। यहाँ तक कि जलीय जीवों को भी घुलनशील खनिजों के रूप में विभिन्न पोषक तत्व मृदा से ही प्राप्त होते हैं। देखिए कितना बड़ा ये एक वक्तव्य सामने आया है कि जो घुलनशील तत्व हैं वो तो खनिजों के रूप में प्राप्त होंगे जलीय जीवों को भी। ऐसा नहीं है कि जो जीव स्थलीय भागों पर विद्यमान रहते हैं वही मृदा से सीधे तौर पर जुड़ते हैं, अपितु जलीय जीवों को भी अपने पोषक तत्वों को पाने के लिए मृदा पर निर्भर रहना होता है।
इस प्रकार भूमि या मृदा जीवमंडल का आधार होता है। अब बात आती है भूमि या मृदा जीवमंडल का आधार। जीवमंडल के बारे में आप ये बहुत अच्छे से जानते हैं। स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल का वह भाग जहां पर जीवन पाया जाता है जीवमंडल कहलाता है। और जीवमंडल अपने आप में एक वृहत पारिस्थितिकी तंत्र होता है। द्वितीय यूनिट के अंदर हमने शुरुआत में इस चीज़ को पढ़ा था पारिस्थितिकी तंत्र के बारे के अंदर बारे में कि पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत जीवमंडल स्वयं एक वृहत पारिस्थितिकी तंत्र होता है और पारिस्थितिकी तंत्र निर्भर करता है उत्पादक और उपभोक्ताओं पर। उत्पादक उसमें वनस्पति होती है और वनस्पति निर्भर करती है भूमि पर। तो एक तरह से जीवमंडल का आधार क्या हो जाता है? भूमि अर्थात मृदा। मृदा की गुणवत्ता उसमें उपस्थित पोषक तत्वों, जीवाश्म, नमी और तापमान से नियंत्रित होती है। अब बात आती है मृदा की गुणवत्ता कि मृदा की क्वालिटी कैसी है, उसकी गुणवत्ता कैसी है। ये निर्भर करता है कि उसके अंदर पोषक तत्व किस प्रकार के हैं, उसमें जीवाश्म की कितनी मात्रा है, उसमें नमी और तापमान कैसा है। इसके इन सभी कारकों के द्वारा किसी भी क्षेत्र की मृदा की गुणवत्ता निर्धारित होती है, अर्थात उसकी उर्वरा शक्ति निर्धारित होती है। जिस मृदा में उर्वरा शक्ति अधिक होगी उस मृदा की गुणवत्ता उतनी ही अधिक होगी। जब तो हम कहते हैं कि भाई उस क्षेत्र की मिट्टी बहुत अच्छी है, वहां पे कृषि उत्पादन अधिक होता है। इसका तात्पर्य यह है फसलोत्पादन के लिए, कृषिगत उत्पादन के लिए जिन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है वो उस क्षेत्र की मृदा के अंदर प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। विभिन्न कारणों से मृदा की गुणवत्ता नष्ट होने लगती है तो उसे मृदा प्रदूषण कहते हैं। अब बात यह आती है कि मृदा प्रदूषण किसे कहा जाता है। अभी तक हमने जितने भी प्रदूषण पढ़े हमने ये देखा है जब किसी तत्व विशेष की गुणवत्ता में कमी आ जाती है तो ऐसी स्थिति को प्रदूषण कहा जाता है। जैसे जल की गुण गुणवत्ता में कमी आएगी तो जल प्रदूषण कहलाएगा, वायु की गुणवत्ता में कमी आएगी तो वायु प्रदूषण कहलाएगा। इसी तरह मृदा या भूमि की गुणवत्ता में कमी आती है तो ऐसी स्थिति को मृदा प्रदूषण या भूमि प्रदूषण कहा जाता है। मृदा प्रदूषण को भूमि प्रदूषण अथवा भू प्रदूषण भी कहते हैं। परिभाषा, अब हम देखते हैं कि मृदा प्रदूषण को सैद्धांतिक रूप से किस प्रकार से परिभाषित किया जाता है। भूमि के भौतिक, रासायनिक एवं जैविक गुणों में प्राकृतिक या मानवीय कारणों से होने वाले ऐसे अवांछनीय परिवर्तन को जिससे कि भूमि की प्राकृतिक गुणवत्ता व उपयोगिता नष्ट हो तथा जिसका प्रभाव वनस्पति व प्राणियों पर पड़े, भूमि प्रदूषण कहते हैं। अब बात यह आती है कि ऐसे प्राकृतिक या मानवीय कारक जिनसे किसी क्षेत्र की भूमि के भौतिक, रासायनिक या जैविक गुणों में अवांछनीय परिवर्तन आ जाए, जिससे उस क्षेत्र की मृदा की गुणवत्ता और उपयोगिता नष्ट होने लगे और गुणवत्ता उसकी कम होने के कारण क्षेत्र विशेष की वनस्पति और प्राणियों पर उसका दुष्प्रभाव पड़ने लगे। तो ऐसी स्थिति को हम मृदा प्रदूषण, भूमि प्रदूषण या भू प्रदूषण की संज्ञा देते हैं। डेटवाइलर के शब्दों में, डेटवाइलर एक विद्वान है, उन्होंने भूमि प्रदूषण को किस प्रकार से परिभाषित किया, चलिए देखते हैं। मानव के द्वारा मृदा के भौतिक, रासायनिक तथा जीव रासायनिक स्वरूप में परिवर्तन से मृदा निर्माण की अपेक्षा मृदा विनाश अधिक हुआ है। ये मृदा विनाशी मृदा प्रदूषण कहलाता है। अब बात यहां आती है, डेटवाइलर ने यह बात कही है मानव द्वारा, यहां पर उन्होंने प्राकृतिक रूप से होने वाले परिवर्तनों को और गुणवत्ता ह्रास को हटाया है। उन्होंने कहा है मानव द्वारा मृदा के, अर्थात मानव के अविवेकशील कार्यों या मानव द्वारा की गई गतिविधियों के कारण जब मृदा की गुणवत्ता में कमी आ जाती है और इस गुणवत्ता में कमी के कारण जब मृदा का विनाश उसके निर्माण से अधिक होने लगता है, तो ऐसी स्थिति को मृदा प्रदूषण या भू प्रदूषण की संज्ञा दी जाती है। सारांश रूप में हम कह सकते हैं कि विभिन्न कारणों से भूमि या मृदा के प्राकृतिक स्वरूप में होने वाला ऐसा परिवर्तन जो सजीवों के लिए हानिकारक होता है, भूमि प्रदूषण कहलाता है। यदि हम निष्कर्ष रूप में कहें कि क्या सारांश निकल के आता है मृदा प्रदूषण या भूमि प्रदूषण की परिभाषाओं का, तो हम कह सकते हैं कि विभिन्न कारण, अब ये विभिन्न कारण प्राकृतिक भी हो सकते हैं और मानवीय भी हो सकते हैं। इन कारणों के कारण यदि मृदा के प्राकृतिक गुणों में कुछ दोष आ जाते हैं, उसकी गुणवत्ता में ह्रास हो जाता है, जो कि उस क्षेत्र के वनस्पति तथा विभिन्न जीवों के लिए हानिकारक होता है, तो ऐसी स्थिति को भूमि प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या भू प्रदूषण कहा जाता है। अब यहाँ पे मैंने आपको ये बात बताई, प्राकृतिक कारण भी हो सकते हैं भूमि प्रदूषण के और मानवीय कारण भी हो सकते हैं। अब हम डिटेल में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से वो कारण हैं जो कि भूमि व मृदा को प्रदूषित करते हैं प्राकृतिक रूप से और मानवीय रूप से। पर हम यहाँ ये विशेष रूप से ध्यान रखें, जैसे कि यहाँ पे डेटवाइलर ने ये बात कही, मानव से संबंधित किया है उन्होंने इस प्रदूषण को। तो वर्तमान समय में हम जितने भी प्रदूषण देख रहे हैं और हमारे सामने जो प्रदूषण समस्या बनकर सामने आ रहा है, क्या वो पहले नहीं थे? पहले नहीं थे ऐसे? हाँ, पहले नहीं थे। क्यों नहीं थे? क्या प्राकृतिक कारण पहले मौजूद नहीं थे? प्राकृतिक कारण तो प्रारंभ से ही मौजूद थे, पर हर एक तत्व के अंदर अपने आप को शुद्ध करने की एक क्षमता होती है। तो प्राकृतिक कारकों द्वारा उसके अंदर जो अपद्रव्यताएं मिश्रित की जाती हैं, जो उसकी गुणवत्ता में ह्रास उत्पन्न किया जाता है, वो तत्व उन प्राकृतिक कारकों द्वारा पहुंचाई गई क्षति को क्षतिपूर्ति द्वारा खत्म कर लेता है। पर मानव द्वारा जब क्षति पहुंचाई जाती है तो उस क्षति को ये पूर्ति नहीं कर पाता, अर्थात ये क्षति उसकी क्षतिपूर्ति की क्षमता से अधिक होती है। ऐसी स्थिति के अंदर उस तत्व विशेष की गुणवत्ता में इतनी ज़्यादा गिरावट आ जाती है कि ये एक समस्या के रूप में सामने आता है और ये समस्या पर्यावरण प्रदूषण या उसके विभिन्न स्वरूपों के अंदर जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण और यहाँ पर इस अध्याय में भूमि प्रदूषण के रूप में सामने आती है। तो सारांश रूप में हम कह सकते हैं किसी भी क्षेत्र की मृदा की गुणवत्ता में कमी आने के कारण क्षेत्र विशेष के वनस्पति व जीवों पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव को हम मृदा प्रदूषण कह सकते हैं।
इस अध्याय के असाइनमेंट के रूप में आपको भूमि प्रदूषण की परिभाषा देनी है। इस प्रश्न का उत्तर आपको दो रूपों में देना है। एक तो अति लघुत्तरात्मक रूप में, जिसमें आपको अधिकतम 20 शब्दों में भूमि प्रदूषण को परिभाषित करना है, जबकि दूसरी ओर इसी प्रश्न का उत्तर आपको लघुत्तरात्मक प्रश्न के उत्तर के रूप में भी देना है, जहां आप भूमि प्रदूषण को समझाएंगे, उसकी परिभाषा लिखेंगे, साथ ही विभिन्न विद्वानों ने भूमि प्रदूषण को किस प्रकार से परिभाषित किया उनकी कोटेशन लिखकर उसकी व्याख्या भी करेंगे। इस प्रकार से लघुत्तरात्मक रूप में
इस प्रश्न का उत्तर आपको 150 से 200 शब्दों के मध्य देना है। धन्यवाद, आपने ये वीडियो अंत तक देखा। जल्द ही नए अध्याय के नए वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे।